जी राजस्तान प्रमुक्ता से सिक्षा में धांदली की ख़बरों को आपके सामने हमीशा लाता रहता है इस वक्त क्या सबसे बड़ी ख़बर आपको बता रहा है उधैपुर में Pacific Institute of Medical Science को लेकर ये ख़बर है जो एक बार फिर अपने धांदली और मनमानी को लेकर चर्चाओ में है संस्था पर PG admission में ज्यादा फीस वसूलने की आरोप लगने के मामले में जाच कमिटी में शामिल गिर्वा SDM प्रतिवा वर्मा ने Medical Education Department को अपनी जाच रिपोर्ट भेजी है इस पोरी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी आविनाश यगनावत हमारे साथ जुड़े हुए है आविनाश ये बताईए Pacific Institute पर एक बर फिर जादा फीस वसूलने का आरोप लग रहा है जिभी कुछ देखिए PG के एड़िशन होने थे और इस दोरान बच्चों ने PIMS प्रबंदन पर जो सरकार की निदरिच सी से उससे ज़्यादा पेसे वसूलने का आरोप लगाया था और छे सदस्य टीम जाज के लिए पहुंची थी जिसमें की कलेक्टर अर्विन पोस्वाल के प्रतिमिदी के रूप में गिरवा एस दीम उसमें शामिल हुई थी और एस दीम ने अपनी जाज जिपोड़ अब मेडिकल एजुकेशन डिपार्मेंट को बेज दी है जिसमें कई संगीन आरोप जो है उनकी इसमें कहा जा सकता है कि एक तरह से पुष्टी जो हो होता ही है एस दीम प्रतिवा और वागा साथ केना है कि बेंक प्रपंदन की तरफ से कुछ चात्रों से बेंक गारेंटी और एफडी आर के रूप में तिरिक्त राची की मांग की गई थी और यह राची जो है वो 25 लाग से 2 करोण रुपे तक की प्रतिय स्टुडेंट से थी तो कहा जा सकता है कि मेडिकल कोलेज में प्रवेश के गौरत दंदे का ये खेल है किस तरह से इसमें स्टुडेंट के साथ में चलावा होता है किस तरह से उनसे चोट वसुली जो है वो की जाती है करीब 13 बच्चों की लिखी सिकायच थी जिनके तमाम बच्चों के बयान र दो लिए गए जो एस्टीम की जाज जिपोर्टे उसमें एक बात ये भी सामने आई कि बच्चों की तरह के उपर ये पेसे देने के लिए अलग अलग तरह से दवाब बनाया जाते थे जिसमें की साब्स और पे जो प्रवेश प्रक्रिया है उसको पूरी तरह से नहीं समझ कर दिया जाएगा आपकी उफस्तिति यहां पर नहीं बताई जाएगी ताकि उनको किसी दूसरे को एड्मिसन देने का मौका मिल जाए तो इस तरह से कहीं तरह की अनीमिता है जो है वह यहां पर सामने उसके लावा जो बच्चे थे उन्होंने जाज कमिटी के सामने ये सब्सक्राइब को पाबंद किया है कि वह किसी तरह से उपर अन्यतिक दबाव में बनाए अगर अविनाश आप हमारे साथ बने रही है आपको बता दे कि SDM प्रतिवा वर्मा ने पूरे मामले पर क्या कुछ कहा है आपको सुनाते तो इस पूरे विस्तार में जाज की गई और इसमें ये निकल के आया कि college में अपने discretion से कुछ बच्चों से bank guarantee ली थी कुछ से नहीं ली थी और इसका कोई आधार उनके द्वारे नहीं बताया गया कि ये किस आधार पे बच्चों को exemption दिया जा रहा है या बच्चों से bank guarantee ली जा रही है इसके अतरिक्त ये भी अन्य इसको पूरा करने पर तो मना किया जाता है और कई प्रकार से दबाव बनाने की कुछ-कुछ सितियां सामने आई जो हमने सारी जांच रिकोर्ट में डाल दी है और अविनाश ये बताईए इस पूरे मामले पर क्या कहना है PIMS प्रबंधन का आप क्या कहना है जिए लगातार जब ये बाइट सब्सक्राइब करने काम कर रहे हैं अमने उसके वर्जन के लिए उनको कहा लेकिन वर्जन देने के लिए कोई भी जिम्मेदार सामने नहीं आ रहा है क्योंकि अगर ये पूरी जाच स्रिपोर्ट को देखा जाया तो कई सारे संगीन आरोपों की इसमें प्रस्ट्रक्स रूप से पुष्टी होती है और करीं तरह के सवाल उठते हैं कि आखिर क्यों निर्दारी स्पीस से ज्यादा पेसे वसूले जा रहे हैं उसके पीछे क्य क्या कारण है क्योंकि जाच कमिटी के सामने भी पूरे प्रबंदन का कैना है कि उन्होंने आरोपों को सीरे से खारिज कर दिया लेकिन जो अतिरिक पीस को लिए बैंक गारंटी और एटीर की रियासी के रुपे 25 लाग से 2 करोर रुपे तक मांगे जा रहे थे उसके पीचे रहे किन कारणों की नियोंगों के ताद ये तीजे मांगी गई जब जाच कमिटी ने भी ये सवाल पूछे तो उनका जवाब भी पीए एमस प्रबंदन के पास में नहीं था तो इस तरह के कहीं सारे सवाल जे हुए जिनका की हम भी जवाब चाते हैं कि आखिर क्या हर साल एक इत्सक्व पहलात एक प्च्वे जवाब प्रवेस से पूरी जानकारी नहीं दी जारी ताकि प्रबंदन हर फॉट्व च्रुजेत की सवाव हम भी चाते ृomen को़ भी जिम्धार। केमरे के सामने आने के तैयार नहीं है नहीं कुछ भी बात ओफ रिकोर्ड भी ये लोग करना चाह रहे हैं अविनाश ये बहुत बड़ा मामला है देखी आप PIMS प्रबंदन ने शात्रों से करीब 25 लाग से 2 करोड रुपे तक की अतरिक तराशी मांगी थी इस पारे में क्या कहना है जो है जांच रिपोर्ट में और क्या निकल कर सामने आया है जो कि ये तमाम सिकायते जो है उनका वो कहीं ने कहीं साई ठहराते हैं है अलाकि क्योंकि अभी पूरी जांच जो है एजडियम गिर्वा के तरफ से मेडिकल एज्यूकेशन डिपार्मेंट को बेजी गई है वहां से जो टीम आई थी वो इस चार्ज रिपोर्ट को देखेगी उसके अलावा एक डिपार्मेंट के तरफ से जो अधीकारी आयते उ है उनकी रिपोर्ट को देखा जाएगा उसके आधार पर इस पर कार्वें की जाएगी अलाकि किस तरह की कार्वें होती है कि नियूमों के सब्सक्राइब कार रोई होती है यह वाद भी हमने एजडियम गिर्वां से पूछी ती लेकिन उन्होंने जाहाज रिपोर्ट शात्रों के उपर बनाने का वहाँ पर प्रयास किया गया इसी प्रिक्तिति अभी जाहाज कमीटी के सामने आई है लेकिन देखना होगा कि यह तवाम जाहाज कमीटी किस तरह से इनकी रिपोर्ट आती है और क्या इनके खिलाब कार्वें की जाती है देखिए अगर एक बार यह पूरी कमीटी मिलके या डिपार्मेंट सक्त कार्वें करता है तो इसके जरीए अन्य मेडिकल कोलेज ओको भी एक मैसेज लिया जा सकेगा कि इस तरह से अनितिक कार्य किये जाएंगे तो उनको बक्सा नहीं जाएगा और उनके खिलाब भी सक्त कार्वें की जाएगी कह बहुत बड़ा ये मामला है देखिए आप जो आपको बता दे कि PIMS प्रबंधन जो है लगातार शात्रों से दवाव बनाता रहा है और प्रवेश के समय इसकी पूरी जानकारी स्टुडेंट्स को नहीं दी जाती है स्टुडेंट्स इसको लेकर बेहत आहत होते हैं बाद में उनसे पैसे की रख्म मांगी जाती है अतरिक पैसे की मांग की जाती है और उसकी थी या उन्हों कि हैना में शात्रों क्या क्या है इस सब्सक्राइब कर दो से तीन करोड रुपे जो वह मांगे जा रहे हैं एक स्टुडेंट से हमने बाद की जो जिसकर की काउंसलिंग करी एक से देर महीने पहले हो गई थी उसने अपनी फीस जमा करा दी ती वह भी जांस कमिटी के सामने स्टुडेंट पेस हुई थी उसने भी अपनी पीडा जाता है कि मेरे को एड़िशन कंफरमेशन नहीं दिया जा रहा है औरिजनल डोक्यूमेंट जो रख लिए हैं वो मेरे को फिर से लोटाए नहीं जा रहे हैं उसको डर था कि कहीं पी एमस प्रबंदन उसका एक साल बरबा है लगातार ज्यादा फीस वसोली जा रही है शात्रों से वक्त एक छोटी सा ब्रेक का है ब्रेक के बाद भी खबरे लगातार जारी रहेंगे